हे गाइस, मैं हूं अमिता और स्वागत है आप सभी का फिर से एक बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो में। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को वो टॉप रीजंस बताऊंगी जिसकी वजह से आप सबका अमेरिका का टूरिस्ट वीजा डिनाई हो जाता है, क्योंकि लोगों को आइडिया नहीं होता। और जब भी आप अमेरिका आने के लिए इंटरव्यू देते हो, वहां पे ऑफिसर अगर आपका वीजा डिनाई करता है तो आपको वो रीजन नहीं बताते, बस वो आपको चिट देके वहां से वापस भेज देते हैं इंटरव्यू विंडो से। तो बेसिकली आपको पता ही नहीं चलता कि किस रीजन से आपका VISA REJECT हुआ है। तो ये पूरी वीडियो ध्यान से देखना और समझने की कोशिश करना कि वो क्या रीजंस हो सकते हैं जिसकी वजह से आपका जो वीजा है वो डिनाई होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो अमायरा को भी मैंने यहाँ पे बैठा लिया है। एक्चुअली जब भी मैं वीडियोस बनाती हूँ तो इसे बहुत पसंद है और ये पूरा वो एक्शन करती रहती है मेरी तरह। अगर मैं इसको बगल में बिठा लेती हूँ तो ये शांति से सुनती है और इसे पता है कि वीडियो में आ रही है तो बिल्कुल भी हल्ला नहीं करती और कोऑपरेट करती है। तो बेस्ट है कि मैं अगर आप सबको इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ तो इसे साथ में बिठा लिया जाए, है ना बेटा? से हाय हाय। और देखिए जैसे मैं बैठी हुई हूँ वैसे ही अमायरा भी बैठ गई है <laughs> है ना बेटू? तो कई सारे लोग मुझे रीच आउट करते हैं कि मेरा B one B two visa reject हो गया, क्या किया जाए। और हाँ, बहुत सारे लोग मुझसे फोन पे बात करना चाहते हैं, तो फोन पे बात करने के लिए और आप सबकी हेल्प के लिए मैंने एक कंसल्टेशन कोर्स लॉन्च किया हुआ है जिसमें मैं आपसे 30 मिनट्स फोन पे बात करूंगी। और ये कोर्स मेरी वेबसाइट fitlifebyamita.com पे है। आप सब जाएं, इस कोर्स में एनरोल करें और उसके बाद आपकी जो भी क्वेरीज होगी अमेरिका से रिलेटेड, अमेरिका के जॉब्स एंड वीजा से रिलेटेड, आप सब मुझसे पूछ सकते हो और मैं सबका आंसर करूंगी। पर इसके लिए मैंने छोटा सा अमाउंट रखा है चार्ज, क्योंकि फ्री में सब लोग मुझसे फोन पे बात करना चाहेंगे और उतना टाइम मेरे पास नहीं है। मैं चाहती हूँ सिर्फ सीरियस लोग मेरा कोर्स लें और सीरियस लोग ही जो अमेरिका आने के लिए सीरियस हैं वही मुझसे फोन पे बात करें। तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, चेकआउट जरूर करना। और बेसिकली जब भी मैं फोन पे बात करती हूँ तो मैं आपका बैकग्राउंड समझने की कोशिश करती हूँ, क्योंकि अमेरिका आने के लिए बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप के वीजाज हैं। Depending on your skill set मैं बताती हूँ कि आप कैसे अमेरिका आ सकते हो या आपको कौन सा वीजा मिल सकता है। ऑल राइट, टूरिस्ट वीजा के लिए बहुत सारे लोग मुझे रीच आउट करते हैं। इनफैक्ट मेरा कोर्स भी कई सारे लोगों ने लिया है और कहते हैं मैम मैं इस एजेंट के पास गया था, फॉर्म वगैरह करवाया, मेरा VISA REJECT हो गया, क्या किया जाए। तो फिर मैं आगे का प्रोसेस उनको बताती हूँ कि कैसे क्या करना है और क्या क्या रीजंस हो सकते हैं डिनायल के। कई बार डिनायल का रीजन होता है आपका कुछ बैकग्राउंड भी, वो स्पेसिफिक टू एप्लीकेशन हो जाएगा, बट जो जेनरिक रीजंस है वो मैं आज आप लोगों को बताऊंगी इस वीडियो में। सो नंबर वन रीजन, आपका जो डी एस वन सिक्सटी फॉर्म है, जो कि पहला स्टेप है आपके वीजा डिनायल का, आपको वो फॉर्म बहुत जानकार से भरवाना चाहिए। अगर आपको नहीं आता है या ऐसे किसी एजेंट से ना भरवाएं जो बस फॉर्मेलिटी के लिए आपका फॉर्म भर देता है, क्योंकि इसमें एक छोटी सी गलती आपका वीजा यस, आपका वीजा डिनाई करवा सकती है। तो मेक श्योर करें कि आपके डी एस वन सिक्सटी में सारी सही इंफॉर्मेशन हो और सही से फिल आउट की गई हो। और दूसरी चीज, डी एस वन सिक्सटी फॉर्म में अगर आपका कोई ट्रैवल हिस्ट्री है वो फिल करना जरूरी है, चाहे आप नेबर कंट्री में ही गए हैं, जरूरी नहीं कि आपको यूके या यूरोप कहीं जाने की जरूरत है या कोई बड़े कंट्री में। अगर आप नेबर कंट्री यानी कि श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश ऐसे भी किसी कंट्री में गए हुए हो तो मेक श्योर करें कि ट्रैवल हिस्ट्री में वो आप ऐड करें। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है जो कि लोग इग्नोर करते हैं। अगला मोस्ट कॉमन रीजन गाइज ये होता है कि आपका होम कंट्री या अगर आप इंडिया से टूरिस्ट वीजा अप्लाई कर रहे हैं, इंडिया से आपका स्ट्रॉन्ग टाई होना चाहिए, यानी कि आपके पास स्ट्रॉन्ग रीजन होना चाहिए कि आप जस्टिफाई कर पाए ऑफिसर को कि मैं वापस आऊंगा। टूरिस्ट वीजा का मेन पर्पस है टूरिज्म, तो उनको अगर एक परसेंट भी शक होता है कि आप इस टूरिस्ट वीजा को मिसयूज कर रहे हैं या आप इस टूरिस्ट वीजा लेके अमेरिका जाके सेटल होना चाहते हैं और वहीं पे काम करने लग जाना चाहते हैं, क्योंकि आप टूरिस्ट वीजा पे काम नहीं कर सकते, आपको वर्क ऑथराइजेशन टूरिस्ट वीजा पे नहीं मिलता, आपका पूरा का पूरा पर्पस जो होता है वो घूमने का पर्पस होता है। तो उनको अगर एक परसेंट भी ये शक होता है तो वो आपका वीजा डिनाई करेंगे। तो उसके लिए जरूरी है कि आप शो करें strong ties to your home country, यानी कि इंडिया में अगर आपका प्रॉपर्टी है, आप, आपका बिजनेस है, आपकी जॉब है, आपकी फैमिली है, आपके बच्चे हैं, आपके माता पिता हैं, उन सब की डिटेल्स आप, वो आप बताओ और जस्टिफाई करो। अगला मोस्ट कॉमन रीजन आपके डिनायल का ये होता है कि आपने ये बताया हुआ है कि आपका कोई रिलेटिव, फ्रेंड्स वगैरह ठीक है कि आपने बता दिया कि कोई फ्रेंड है, बट कोई आपका रिलेटिव अमेरिका में रहता है, तो ये भी मैंने देखा है जिन लोगों ने भी ऐसा बोला है उनका VISA REJECT होते हुए। तो मोस्टली रिकमेंड करते हैं सारे लोग कि अगर आपका कोई रिलेटिव है दूर का तो जरूरी नहीं है मेंशन करना, बट हाँ अगर कोई फ्रेंड्स है तो आप मेंशन कर। अगला मोस्ट कॉमन रीजन है जो कि है बैंक बैलेंस। जरूरी नहीं है कि ऑफिसर हमेशा आपका बैंक स्टेटमेंट चेक करे। सिट डाउन, <laughs> वहां जा रही है बंद करने के लिए। तो जरूरी नहीं है कि ऑफिसर आपका हमेशा स्टेटमेंट चेक करे, बट मेक श्योर करें कि आप बैंक स्टेटमेंट लेके जाएं। अगर उन्होंने मांगा तो आपके पास इनफ फंड होना चाहिए दिखाने के लिए कि आप अमेरिका में सरवाइव कर सकते हैं, आपके पास पैसे हैं अमेरिका में सरवाइव करने के। ऐसा नहीं कि आपको अमेरिका जाके काम करने की जरूरत पड़ जाए अपने सर्वाइवल के लिए। तो मेक श्योर करें जो भी आप अपना प्लान बता रहे हैं कि आप कितने दिनों के लिए जा रहे हैं, जो भी आपका पर्पस है उसके अकॉर्डिंगली फंड्स होना चाहिए। और गाइज हम लोग भी टूरिस्ट वीजा में आप सबकी मदद करते हैं। तो हमने भी टूरिस्ट वीज़ा का पैकेज निकाला हुआ है। अगर आप सब चाहें तो हमारे थ्रू भी आप टूरिस्ट वीज़ा का पैकेज ले सकते हो। हम लोग आपकी हर एक स्टेप पे हेल्प करेंगे और जो भी लोग हमारे थ्रू अमेरिका टूरिस्ट वीज़ा लेके आते हैं उनको हमेशा आगे पूरे लाइफ टाइम में हमारी तरफ से गाइडेंस मिलेगी। आपको कोई भी क्वेश्चन होगा अमेरिका के बारे में, मान लो आप वीज़ा ले लेते हो, उसके बाद क्या-क्या चीज़ें हैं जो आपको करनी चाहिए, रिकमेंडेड हैं, वो हर चीज़ मैं आप लोगों को गाइड करूंगी अगर आप हमारा पैकेज लेते हो तो। तो टूरिस्ट वीज़ा का पैकेज भी website fitlifebyamita dot com पे है, तो आप सब वहां से ले सकते हो। तो ये चार पांच बहुत मेन रीजंस हैं आपके वीज़ा डिनायल के। और हाँ, ऑफिसर आपसे जितना पूछे आपको उतना आंसर करना है, एक्स्ट्रा बहुत नहीं बोलना है और जो भी आप बोल रहे हो कॉन्फिडेंटली बोलना है। उनको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि ये बंदा झूठ बोल रहा है, सोच के बोल रहा है, या इसको आइडिया नहीं है, बस वीजा लेने आ गया है। जो आप बोल रहे हो सॉलिड कॉन्फिडेंटली बोलो, ताकि उनको लगे कि नहीं ये बंदा प्रिपेयर्ड है कि इसे क्या चाहिए, ये कोई ऐसे ही मुंह उठा के नहीं आ गया। मेक श्योर करें कि जो आपका डी एस वन सिक्सटी फॉर्म होता है वो आप अच्छे से रिवाइज करके जाएं। उसमें आपने क्या-क्या इंफॉर्मेशन दी है वो भी वो वेरीफाई करते हैं कई बार। तो क्या होता है, कई लोग एजेंट से ये फॉर्म भरवाते हैं और उन्हें पता ही नहीं होता एजेंट ने क्या लिखा है, वो कुछ और बोलते हैं इंटरव्यू में, एजेंट ने कुछ और लिखा हुआ होता है। तो मेक श्योर करें कि अगर आप किसी से फिल भी करवा रहे हैं तो उस फॉर्म को अच्छे से पढ़ के जाएं, सारी इंफॉर्मेशन याद करके जाएं, समझ के जाएं और उसके हिसाब से इंटरव्यू में आंसर करें। और एक गाइस, मिलती हूँ आप सबको अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्टे हैप्पी, स्टे फिट और बाय बाय। बाय कर दो।